दोस्तों, mahashweta Devi एक ऐसी राइटर थी जिनकी बहुत सी राइटिंग्स पर बहुत सारी फिल्म्स बन चुकी हैं। उनकी सभी कमाल की कहानियों में से एक ऐसी कहानी भी है जो हमको सोचने पर मजबूर कर देती है। एक बहुत ही फेमस स्टोरी है Draupadi, एक आदिवासी स्त्री के शोषण की कहानी। एक ऐसी शॉर्ट स्टोरी है जिसको बहुत सारे कोर्सेज में से हटाने की मांग की गई क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा ही दिखाया गया है। तो ऐसा क्या है इस कहानी में जो इसका इतना विरोध हुआ? कहानी नक्सलवादी आंदोलन से जुड़ी हुई है। पश्चिम बंगाल में संथाल जनजाति की एक महिला Draupadi, जिस पर नक्सलवादी होने का आरोप है, उसके नक्सली होने की वजह से और उस पर कुछ मर्डर के चार्जेस होने की वजह से पुलिस वाले उसकी और उसके पति की तलाश शुरू कर देते हैं। पुलिस वाले का नाम है सेना नायक, जो इस 27 साल की औरत को ढूंढ रहा है। इसके पति का नाम है दुलना मांझी। ढूंढते वक्त Draupadi को एक नाम दिया गया है मोस्ट नोटोरियस फीमेल, यानी बहुत ही कुख्यात फीमेल। ये टाइटल इस लेडी को दिया गया। बताया गया कि दोनों हस्बैंड वाइफ ने करप्ट सुरजा साहू और उसके बेटों का मर्डर कर दिया, जहां पर इसकी फैमिली काम किया करती थी, और उनको मारने के बाद दोनों गायब हो गए मरने का बहाना करके, जबकि दोनों अंडरग्राउंड हो गए और एक जमींदार के पास में काम कर रहे थे। इस स्टोरी में इसको Draupadi नहीं बल्कि Draupadi बोला जाता है। दोनों काले से मियाँ बीवी हैं। दोनों ने कैप्टन साहब का डायबिटीज बढ़ा रखा है। कैप्टन साहब जिनको इनको पकड़ने की जिम्मेदारी दी गई है। इसके बाद इनको पकड़ने की जिम्मेदारी मिलती है एक बंगाली सेना नायक को। उसे बुलाया गया जो अच्छे से इस काम को कर सकेगा, बेहतर जानता है वो यहाँ के लोगों को। इन गुरिल्ला फाइटर्स को जड़ से उखाड़ के निकालने का काम इसी के जिम्मे सौंपा गया है, क्योंकि इन्होंने नाक में दम कर रखा है। तो दोनों हस्बैंड वाइफ बकोली गांव से भागकर कुछ जमींदारों के घर में काम करने लगे हैं। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों, कुछ चीजें जो समझनी जरूरी है। ये दोनों जंगल में थे हस्बैंड वाइफ। जंगल में भागे हुए इंसानों को पकड़ना आसान काम नहीं है, जबकि वो गुरिल्ला वॉर करते हैं। काफी खर्चा होता है फोर्सेस को, जंगलों में लगाने में सरकार का बहुत खर्चा होता है फोर्सेस को। फिर भी कोई एक्यूरेट इंफॉर्मेशन नहीं मिलती कि कितनों को मारा गया, कैसे मारा गया, कोई नाम सामने नहीं आता। तो सेना नायक की फोर्सेस ने क्या किया, ऐसी जगह पर घेराबंदी कर ली जहां पर पानी हो, क्योंकि पानी की तलाश में इंसान आता ही है। तो पानी की तलाश में जो Draupadi का हस्बैंड है मांझी, वो आया पानी पीने के लिए। तब अनफॉर्चुनेटली इसके हस्बैंड को पकड़कर गोली से वहीं पर मार दिया गया, जबकि Draupadi अभी भी जमींदार के पास थी। जमींदार की बीवी, जिसको मोशाई का, मोशाई की बीवी कहा गया है, उसने इसको सलाह दी भाग जाने की कि लोग तुझे मार डालेंगे, तू निकल जाए यहां से।
ऑफ कोर्स जमींदार की बीवी अपनी भी जान बचाने की कोशिश कर रही थी, तो इसने वहां से वादा करके वहां से निकल आई कि जान चली जाए लेकिन आपका नाम नहीं लूंगी कि मैं आपके यहाँ रह रही थी, ज़रूरत पड़ी तो अपनी ज़ुबान काट कर खुद खा जाऊंगी, लेकिन आपका नाम नहीं लूंगी। और ये जंगलों में भाग गई। जंगलों में चलते हुए इसे पीछे से आवाज़ आई, किसी ने इसका नाम पुकारा, Draupadi, लेकिन इसने कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया क्योंकि इसने नाम बदल लिया था यहाँ पर आकर, क्योंकि इसका नाम सिर्फ जमींदार जानता था, जमींदार की वाइफ जानती थी और कोई नहीं जानता था। दिमाग में यह भी चल रहा था कि आखिर कौन होगा, कहीं कोई बकुली से तो नहीं, क्योंकि यहां तो सिर्फ मोशाई और उसकी वाइफ इसका नाम जानते थे, असली नाम जानते थे। शायद कोई बकीले से ही हो जो उसे ढूंढ रहा हो। जंगल में चलते हुए इसे याद आता है कि बकुली से वो क्यों भागी थी, क्यों उसे और उसके हस्बैंड को भागना पड़ा था। सुरजा साहू जो एक करप्ट आदमी था, उसके बेटों को मारने, उसको और उसके बेटों को मारने के पीछे भी एक बहुत स्ट्रांग वजह थी। दोनों हस्बैंड वाइफ वहां से भागते हुए कसम खाकर आए थे कि सारे जमींदारों, सारे मनी लैंडर्स और सारे पुलिस वालों का सफाया कर देंगे। लेकिन अब उसे इस जंगल में छुपने की जगह भी नहीं मिल रही थी और आखिर सेना नायक ने उसे पकड़ ही लिया। शाम के छह बज के तिरपन मिनट पर उसे पकड़ लिया गया और पकड़कर कैंप में लाया गया। सेना नायक ने अपने आदमियों को साफ कह दिया था कि इसके साथ जो करना है करो, चाहे रेप भी करो, लेकिन इससे उगलवाओ। उन लोगों ने बड़े बुरे तरीके से इसका बलात्कार किया। उसके प्राइवेट पार्ट से खून निकल रहा था, छाती पर नोचने के निशान थे। उसे तो पता भी नहीं था कि कितने आदमियों ने उसके साथ रेप किया, बार बार किया। वो रात उसके लिए बहुत भारी थी। अगली सुबह उसके बदन पर सिर्फ एक चिथड़ा, कपड़े का चिथड़ा, जो रेप करने के बाद उसके ऊपर फेंक दिया गया था। एक आदमी से कहा गया कि उसे बुर्रा साहिब के टेंट में लाया जाए। उसे लाने से पहले उसे पानी दिया गया, लेकिन पानी उसने पिए बिना वो जो कपड़ा पहनाया गया था उसे दांतों से चीरकर फाड़ दिया। सेना नायक बाहर आया, उसने Draupadi को देखा और देखकर एकदम हैरान कि वो उसकी तरफ नेकेड चली आ रही थी और उसके पीछे जो गार्ड थे वो नर्वस थे। उसे चिल्लाते हुए पूछना चाहा कि ये सब क्या है, तो Draupadi ने अपने हाथों को अपने हिप्स पर रखा और हंसते हुए बोली कि तुम मुझे ऐसे ही देखना चाहते थे ना, देख लो, तुमने अपने आदमियों को मेरा रेप करने को कहा और उन्होंने कर दिया। तब सेना नायक ने गार्ड से पूछा कि इसके कपड़े कहाँ हैं। उसके आदमियों ने कहा कि पहनाए थे साहिब, लेकिन इससे फाड़ दिए। वो बोली कपड़ों का मैं क्या करूं, यहां कौन मर्द है जिससे मुझे शर्माना चाहिए, जिससे अपना बदन छुपाऊं मैं। तुम में से एक भी मुझ पर कपड़ा नहीं डाल पाएगा, और किसी को कुछ करना है तो आओ, कम ऑन एनकाउंटर मी। इसके बाद Draupadi ने सेना नायक को अपने बैग से धक्का दिया। ये लाइफ में पहली बार था जब सेना नायक इतना डरा हुआ था, एक ऐसे इंसान से जिसके हाथ में कोई हथियार भी नहीं था। ये स्टोरी इतनी सी है, ये स्टोरी की समरी मैंने आपको समझाई है। उम्मीद करता हूं आपको ये स्टोरी समझ में आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।